सुप्रभात, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ, आशा करती हूँ कि आप सभी अपने घर होंगे, स्वस्थ होंगे और खूब मन लगाकर पढ़ रहे होंगे। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी को पता है कि नौवीं कक्षा में हमारी दो पुस्तक हैं, क्षितिज और कृतिका। तो क्षितिज पुस्तक से हम पाठ एक, दो और चार कर चुके हैं। हमने वस्तुनिष्ठ परीक्षा भी उसकी दे दी है। तो जो पाठ तीन था हमारा, वह पाठ्यक्रम में नहीं था। तो अब आगे चलेंगे। आज हम करेंगे कृतिका से पाठ दो। कृतिका का भी जो पाठ एक है, वह हमारे पाठ्यक्रम में नहीं है, इसलिए हम आज पाठ दो से कृतिका पुस्तक को प्रारंभ करेंगे। कृतिका पुस्तक का कार्य हम अपनी व्याकरण की पुस्तिका में ही करेंगे। हम उस रजिस्टर को आधा व्याकरण के लिए प्रयोग करेंगे और आधा कृतिका के लिए प्रयोग करेंगे। तो देखिए, जो हमारा पाठ दो है, वह है मेरे संग की औरतें। अब एक जो औरत होती है, वह औरत कई प्रकार की भूमिका निभाती है। वह किसी की पत्नी है, किसी की माँ है, किसी की बहन है, किसी की बुआ है। तो अलग-अलग होते हैं संबंध, सभी के ऐसे ही संबंध होते हैं। और इस पाठ में लेखिका ने भी अपनी माँ, नानी, बहन आदि का जिक्र इस पाठ में किया है। लेखिका की नानी लेखिका ने कभी नहीं देखी थी क्योंकि वह पहले ही मर चुकी थी, किंतु लेखिका की माँ उनके बारे में उसे काफी बताती रहती थी, जिससे वह उसके व्यक्तित्व के बारे में जान गई थी। अब और आगे का जानने के लिए चलिए हम देखते हैं पाठ में। मेरे संग की औरतें पाठ मृदुला गर्ग द्वारा लिखा गया है। इसमें लेखिका ने अपने परिवार की औरतों के व्यक्तित्व और स्वभाव पर प्रकाश डाला है। लेखिका ने अपनी नानी के बारे में बहुत कुछ सुन रखा था। लेखिका की नानी अनपढ़, परंपरावादी और प्रदा प्रथा वाली औरत थी। उनके नाना ने तो विवाह के बाद कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से बैरिस्ट्री पास की और विदेशी शान शौकत से जिंदगी बिताने लगे, परंतु नानी नानी पर उनका कोई प्रभाव नहीं पड़ा। लास्ट में नानी ने अपनी पुत्री की शादी की जिम्मेदारी अपने पति के एक मित्र को दे दी थी और वह मित्र क्या था, एक स्वतंत्रता सेनानी थे जिनका नाम था प्यारे लाल शर्मा। वे अपनी बेटी की शादी आज़ादी के सिपाही से करवाना चाहती थी, अतः लेखिका की मां की शादी एक स्वतंत्रता सेनानी से ही हुई। वे अब खादी की साड़ी पहनती थी।
जो उनके लिए असहनीय थी। लेखिका ने अपनी माँ को कभी भारतीय माँ जैसा नहीं देखा। वे घर परिवार और बच्चों के खान पान आदि में ध्यान नहीं देती थी। क्यों? क्योंकि उन्हें सिर्फ़ पढ़ने और संगीत सुनने का ही शौक था। उनमें दो मुख्य गुण थे। पहला था कि वह कभी भी झूठ नहीं बोलती थी और दूसरा क्या था कि वे एक की गोपनीय बात, हम बता देते हैं ना कि मेरी बात किसी को नहीं बतानी, तो उसके अंदर एक बहुत बड़ा गुण था कि कभी भी वह अपनी बात किसी को भी नहीं बताती थी। जिसने अपनी बात बताने को मना कर दिया, वह उसकी बात वहीं पर छोड़ देती थी। इसी कारण उन्हें घर में बहुत ज़्यादा आदर मिलता था। उन्हें बाहर वालों से दोस्ती मिलती थी। लेखिका की परदादी लीक से हटकर चलती थी। उन्होंने मंदिर में जाकर अपनी पतोहू के लिए पहली संतान एक बेटा न मानकर एक बेटी पहली संतान के रूप में मानी थी, जो उस समय की एक बहुत ही बड़ी बात समझी जाती है कि कोई घर की वृद्ध औरत एक पहली संतान एक बेटी के रूप में माने, क्योंकि आज भी हमारा समाज ऐसा है कि जब भी पहली संतान होती है तो यही चाहते हैं कि बेटा हो जाए, किंतु उस समय में लेखिका की परदादी ने पहली संतान बेटी मानी थी और वो भी कैसे मंदिर में जाकर के मन्नत मांगती थी। उनकी यह बात सुनकर लोग हक्के बक्के रह गए थे। ईश्वर ने उनके घर में पूरी पाँच कन्याएँ भेज दी। एक बार घर के सभी लोग घर से बाहर एक बारात में गए हुए थे और घर में जागरण था। अतः लेखिका की दादी शोर मचाने की वजह से दूसरे कमरे में जाकर सो गई थी, क्योंकि अब घर में इतने लोग इकट्ठे थे। शादी विवाह में हम सब इकट्ठे हो जाते हैं, तो ऐसे ही दादी जो थी उनकी नींद जो है, उनकी नींद डिस्टर्ब हो रही थी, उनको सोने नहीं दे रहे थे, इसलिए वो दूसरे कमरे में जाकर सो गई। तभी जो है चोर आ गया और दादी के कमरे में घुस गया, पर दादी की नींद खुल गई। उन्होंने चोर से एक लोटा पानी मांगा। बूढ़ी दादी के हट के आगे चोर को झुकना पड़ा और वह कुएँ से पानी लेकर आया। पर दादी ने आधा लोटा पानी खुद पिया और आधा लोटा पानी चोर को पिला दिया और कहा कि अब हम माँ बेटे हो गए, अब तुम चाहे तो चोरी करो, चाहे तो तुम मेरे घर खेती करो। उनकी यह बात मानकर चोर चोरी छोड़कर खेती करने लगा।
अगर जो दादी है वो चोर को पकड़ती, उसको मारती तो हो सकता था कि चोर चोरी कभी भी ना छोड़ी। लेकिन दादी ने क्या किया? उसको अपना बेटा बना दिया और वो खेती करने लगा। लेखिका की बहनों में कभी इस हीन भावना की बात नहीं आई कि वे एक लड़की हैं। पहली लड़की जिसके लिए परदादी ने मन्नत मांगी थी, वह थी मंजुला। दूसरे नंबर की लड़की खुद थी लेखिका मृदुला। पहली मंजुला और दूसरी थी लेखिका। कौन है हमारी लेखिका इस पाठ की? मृदुला गर्ग। तीसरी बहन का नाम था चित्रा और उसके बाद रेणु और उसके बाद अचला। तो ये थी पाँच बहनें। कौन कौन सी? मंजुला, मृदुला, चित्रा, रेणु और अचला। इन पाँच बहनों के बाद एक भाई हुआ था और उस भाई का नाम था राजीव। लेखिका का भाई राजीव हिंदी में और अचला अंग्रेज़ी में लिखने लगी और रेणु विचित्रा स्वभाव की थी। वह स्कूल से वापसी के समय गाड़ी में बैठने से इनकार कर देती थी और पैदल चलकर ही पसीने से तर होकर घर आती थी। उसके विचार सामंतवादी व्यवस्था के खिलाफ थे। वह बीए पास करना भी उचित नहीं मानती थी। लेखिका की तीसरी जो बहन थी, जो थी चित्रा, को पढ़ने में कम तथा पढ़ाने में अधिक रुचि थी। इस कारण उसके शिष्यों से उसके अंक जो थे कम आते थे। उसने अपनी शादी के लिए लड़का पसंद करके ऐलान किया कि वह शादी करेगी तो उसी से करेगी। और क्या हुआ था, उसकी शादी फिर उसी से हुई थी। अचला सबसे छोटी बहन जो थी पत्रकारिता और अर्थशास्त्र की छात्रा थी, उसने पिता की पसंद से शादी कर ली और उसे भी लिखने का रोग लग गया। सभी ने शादी का निर्वाह भली भांति किया। लेखिका शादी के बाद बिहार के एक कस्बे डालमिया नगर में रहने लगी। वहीं पर वहाँ की औरतों के साथ उन्होंने नाटक भी किए। इसके बाद मैसूर राज्य के कस्बे बागलकोट में रही। वहाँ लेखिका ने अपने बलबूते पर प्राइमरी स्कूल खोला। अपने बलबूते पर लेखिका ने स्कूल खोल दिया, जिसमें उनके और अन्य अफसरों के बच्चों ने अपनी पढ़ाई की और भिन्न भिन्न शहरों के अलग अलग स्कूलों में दाखिला लिया। विद्यालय खोलकर लेखिका ने दिखा दिया कि वे अपने प्रयास में कभी असफल नहीं हो सकती, परंतु लेखिका स्वयं को अपनी छोटी बहन रेणु से हमेशा कमतर आंकती थी। वे एक अन्य घटना का, घटना को याद करते हुए लिखती हैं कि दिल्ली में 1950 के अंतिम दौर में 9 इंच तेज बारिश हुई और चारों तरफ़ पानी भर गया था। रेणु की स्कूल बस नहीं आई थी। सबने कहा कि स्कूल बंद है, लेकिन वह नहीं मानी। वह धुन की पक्की थी। वह दो मील चलकर स्कूल गई और जब उसे पता चला कि वास्तव में स्कूल बंद है तो उसके बाद वह वापस लौट कर आई। लेखिका मानती है कि अपनी धुन में मंजिल की ओर चलते जाने का जो अकेलेपन का मज़ा है, वह बहुत ही अलग है, वह मज़ा बहुत ही अच्छा है।
उम्मीद है कि पाठ आपको बहुत ही अच्छी प्रकार से समझ में आ गया होगा। पाठ थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन हमें एक बार ध्यान से इस पाठ को अवश्य पढ़ना है। तो जल, चलिए जल्दी से अपनी कृतिका पुस्तक निकालिए और पाठ दो को पढ़ना प्रारंभ कीजिए। उसके बाद इसके प्रश्न उत्तर अपनी पुस्तिका में करेंगे, उनको दोहराएँगे। अब आपसे फिर मिलूँगी। जब तक अपने घर रहिए, स्वस्थ रहिए और इसी तरह से खूब मन लगाकर पढ़ते रहिए। धन्यवाद।